नमस्ते, वंदे मातरम। दिन है 10 जनवरी 2023 मंगलवार और व्याख्यान नंबर एक सौ तिरपन, वन फाइव थ्री। चैनल का नाम स्वस्थ समृद्ध परिवार। प्लेलिस्ट का नाम है ayurveda विषय पर आलोचना सत्र। जब भी आप ये वीडियो या ऑडियो को यूट्यूब पर सुनेंगे तो डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पे या कमेंट सेक्शन में भी देखें, आपको दो ग्रुप के लिंक मिलेंगे, एक कम्युनिटी ग्रुप व्हाट्सएप वाला और एक मिलेगा आपको वैद्य जी के नाम से व्हाट्सएप का एक ग्रुप। तो आप दोनों में आ सकते हैं। जब भी कोई वीडियो अपलोड होती है वैद्य जी के तरफ से तो एक तो उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी, दूसरा कोई भी ऐसी सूचना हो कि वैद्य जी कोई व्याख्यान दे रहे हैं कहीं पे या इस तरह की कोई भी जानकारी हो तो इन दोनों ग्रुपों में जरूर मिलेगी। साथ ही साथ स्वस्थ समृद्ध परिवार की कोई भी नई वीडियो अपलोड हो रही है, किसी भी चैनल पर हो रही है, उसकी भी जानकारी इन्हीं दो ग्रुपों में आपको मिल जाएगी। तो आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा उसमें जुड़ें। अगर किसी को चिकित्सा चाहिए तो कम्युनिटी ग्रुप में एडमिन लिस्ट में जो नंबर्स हैं, स्पेशली दीपक आर्य, अरुण आर्य, सत्यव्रत नायक जी, विष्णु फौजदार जी, सुशील कुमार जी एक्यूप्रेशर से, और साथ ही साथ गोविंद शरण प्रसाद जी, इन सब का नंबर आपको वहाँ मिल जाएगा। कोई व्यक्ति रह गए हैं तो उनका एडमिन लिस्ट में अगर नाम आ रहा है, जैसे सत्यजीत भाई हैं, उनका भी शायद लिस्ट में आपको नाम मिल जाए, तो आप इन एडमिन्स को एक मैसेज करेंगे अपनी चिकित्सा के लिए और प्रतीक्षा करेंगे, आपको व्हाट्सएप पे रिप्लाई मिल जाएगा। आ, एक और पीडीएफ भी तैयार की गई है जिसको आप भर के प्रिंट करके, पहले प्रिंट करेंगे उसको, फिर उसको भरेंगे, फिर उसकी फोटो खींच के आप दीपक भाई को दे सकते हैं, गोविंद भैया को दे सकते हैं, वैद्य जी को भेज सकते हैं, और उसकी भी आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके प्रतीक्षा कर सकते हैं। आपको उस हिसाब से इलाज बताया जाएगा और वो इलाज एकदम सटीक होगा। वो कैसे सटीक होगा उस पीडीएफ को पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा। वो पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप एक बार यही टेलीग्राम ग्रुप आके चेक कर लीजिए, जिस टेलीग्राम ग्रुप पर आप वॉइस चैट सुन रहे हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप चैनल, जो यूट्यूब चैनल है उसके कम्युनिटी सेक्शन में जाएं। दीपक भाई कम्युनिटी सेक्शन में भी आप उसका लिंक या टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमारा आप वहां से ले सकते हैं और ग्रुप में आके उस पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप चिकित्सा ले पाएंगे, क्योंकि अगर आप गोल गोल घूमेंगे कि मेरा सर दर्द हो रहा है तो इस तरीके से चिकित्सा नहीं मिल पाएगी, क्योंकि और भी बहुत सारी जानकारियां चाहिए होती हैं चिकित्सा के लिए। तो इसके बारे में भी धीरे धीरे आपको सारी जानकारी यहाँ मिलती रहेगी, व्याख्यान को सुने। तो दीपक भाई जो है अभी बताएंगे आपको इस विषय के बारे में जो एक सौ तिरपन नंबर व्याख्यान में डिस्कस होगा। वंदे मातरम।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले आप सभी पवित्र आत्माओं का, आप सभी क्रांतिकारी भाइयों और बहनों का, आप सभी भारतवासी, सभी ayurveda प्रेमी, सभी स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी रखने के इच्छुक भाई बंधु, सभी का मैं स्वस्थ समृद्ध परिवार के इस अभियान में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। साथ ही वैद्य जी का हृदय से बहुत बहुत स्वागत आज के सत्र में। आज का जो विषय है वह apan vayu है। apan vayu की श्रृंखला निरंतर चल रही है, आज उसका नौवां भाग है, जिसमें कि आज जो माताएं बहनें हैं, अर्थात जो हम सामान्य भाषा में कहें कि जो स्त्रियां हैं, उनका जब apan vayu विकृत हो तो उनकी चिकित्सा हम कैसे करें। थोड़ा सा भिन्नता है, क्योंकि स्त्रियों में गर्भाशय, अंडाशय, योनि मार्ग इत्यादि अंग जुड़ जाते हैं, जिसके कारण से apan vayu की क्रिया, कार्य करने की प्रक्रिया वो थोड़ा सा बदल जाता है, भिन्नता आती है, जिसके कारण से रोग भी अलग-अलग होते हैं और लक्षण भी अलग-अलग देखने को मिलता है। और भी माताओं बहनों के शरीर में अन्य तरह के कार्य होते हैं, जिसके वजह से लक्षण अलग-अलग दिखते हैं। तो इसी विषय पे वैद्य जी आज बताएंगे, समझाएंगे कि माताओं बहनों में अगर apan vayu से संबंधित विकृतियां आए तो उसका उपचार हम अन्य अन्य विधियों से, घरेलू उपचार से, रसोई चिकित्सा से, फिर ऋषियों के द्वारा बनाए गए एक जो सुप्रसिद्ध जो फॉर्मूले हैं, जो सूत्र हैं, जो विज्ञान जो छिपा हुआ है, औषधियों को मिला करके जो बनाने का योग है, उसके माध्यम से कैसे कैसे ठीक करते हैं, अन्य सभी विषयों पर वैद्य जी चर्चा करेंगे और बताएंगे। तो आप सभी बने रहिए, औरों को लाइए, जोड़िए, जिससे कि ये सारी जानकारी औरों तक पहुंचे। तो वैद्य जी का बहुत बहुत स्वागत आज के सत्र में। तो मैं वैद्य जी से निवेदन करूंगा कि जो आज का विषय है उसे आरंभ करें और हम सभी को ज्ञानित करें। नमस्ते।
जी, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं vaidya satyaban nayak ब्रह्मपुर गंजाम उड़ीसा की भूमि से आप सबका हृदय से स्वागत करता हूँ। भगवान धन्वंतरी जी को तथा अपने श्री गुरु को नमन करते हुए, स्मरण करते हुए, आप सबका स्वागत करते हुए आज के आलोचना सत्र को हम आगे बढ़ाते हैं। जैसे है कि आप लोग को पता है, अभी apan vayu की जो आलोचना सत्र एक धारा चल रही है। पुरुषों की apan vayu विकृत होती है तो उसमें क्या-क्या औषधियां हैं। पहले घरेलू उपचार, फिर भस्म, विभिन्न प्रकार के कल्पों के भस्मरस पिष्टी आदि से बनी हुई औषधियों से कैसे हम apan vayu को ठीक करें, उसके विषय में दो सत्र उपस्थित मतलब हो चुका है समावेश। आज का जो है केवल स्त्रियों के विषय है, नारियों महिलाओं के विषय में है, क्योंकि महिलाओं में apan vayu थोड़ा विशेष रूप में होता है, क्योंकि उनमें उनको गर्भ धारण करना होता है, मासिक धर्म की प्रवृत्ति होती है और और उनका मतलब गर्भाशय ये सब में भी, डिंबाशय में भी उनका apan vayu का बड़ी भूमिका होती है। तो उसके आधार पर और गर्भ गर्भस्राव होना, गर्भपात होना, फिर सूतिका रोग मतलब होना, इसके लिए उनका थोड़ा विशेष मतलब महत्व रहती है। तो उसके विषय में तो चर्चा करेंगे ही, परंतु उससे पहले हम प्रतिदिन की भांति आज का भी सूत्र लेते हैं। तो जैसे अभी हम प्राणायाम ध्यान को लेकर के, व्यायाम को लेकर के चर्चा चल रही है। आज किसी ने प्रश्न किया था, क्या इतने सारे औषधियों का हमें आवश्यकता है? क्या ऐसा कोई ayurveda में कोई सरल उपाय नहीं है जो कि औषधि बिना सेवन किए हम अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं? क्या सतयुग में इतने सारे औषधियों का आवश्यक होता था? या तो फिर क्या अन्य अन्य युगों में भी, जैसे भगवान राम जी, कृष्ण जी आदि जो अवतार हुए थे, अवतरित हुए थे भगवान के रूप में, या तो अवतार के जो भी मतलब पुरुष के रूप में, तो क्या उन लोगों को ये सब औषधियां सेवन करना पड़ता था? तो मैंने उसके उत्तर में जो बताया वो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, और उसका मैं प्रामाणिकता के आधार पर बताऊंगा, ऐसा नहीं कि मुंह में आया बता दिया, ऐसा नहीं है। तो मैंने कहा था हाँ, हो सकता है कि उस समय आवश्यक ना पड़ता हो, क्योंकि कहीं पे भी भगवान राम जी, भगवान कृष्ण या तो भगवान नरसिंह कहीं पे किसी प्रकार की औषधि का सेवन किया है तो कहीं पे आता नहीं है। हाँ, परंतु लक्ष्मण जी को जब शक्ति का मतलब हुआ था लंका कांड में, वाल्मीकि रामायण में सुनने को मिलता है, देखने को मिलता है, और वगैरह वगैरह। जब युद्ध चलता है, कि विभिन्न प्रकार के जब युद्ध चलते हैं तो युद्ध में जब क्षत विक्षत होते थे तो उसका उपचार कराया जाता था। देवासुर संग्राम में देवताओं की, असुरों की, ये सब कथा पुराणों में, संहिताओं में, शास्त्रों में भी ये वर्णन उसका उल्लेख मिलता है। परंतु यदि हम सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग, युगों के विषय में बात करें तो सतयुग में तो चरक संहिता रचना कर कर दिया गया था, त्रेता युग में सुश्रुत संहिता रचना कर दी गई थी, द्वापर युग में वाग्भट संहिता, इस प्रकार से उसकी रचना कर दी गई है। तो यदि उस समय यदि चिकित्सा नहीं करते थे तो वो क्या इतने सारे औषधियों का आवश्यक मतलब लिखना आवश्यक नहीं होता था, ऐसा मेरा मानना है। फिर भी आपको यदि बिना औषधि के यदि जीवन यापन यदि करने हैं तो उसका भी ayurveda में उसका सूत्र है। तो इसके विषय में हमारा अलग से एक विशेष स्वतंत्र सत्र हो चुका है, और सत्र का नाम है कि हिताहार, हिताहार, मिताहार और ऋताहार, मतलब हितभुक, मितभुक, ऋतभुक, ये उसका मतलब मुख्य टाइटल थी, मतलब संज्ञा थी। तो आपको जिनको भी चाहिए तो मतलब देखना हो, जानना हो, फिर से उसको समझना हो, तो हितभुक, मितभुक, ऋतभुक के ऊपर एक कहानी भी है जो कि राजाओं के बागी बाग उद्यान में वो घटित सत्य घटना है, तो उसको लेकर के आप पढ़ सकते हैं। क्योंकि वहां पे भगवान जो श्री विष्णु है उनके जो वाहन पक्षीराज गरुड़ है, उनकी कथा वहां पे बताई गई है, और वो ayurveda में उल्लेख है, इसीलिए बताई गई है। तो ठीक उसी तरह उसका सूत्र भी मतलब है। तो सूत्र ये है कि परिश्रमो मित आहारो भुगता आव अश्विनी सुतौ तावत अधृत्य न एव अहम वैद्यम अन्यम सम आश्रय। इसका अर्थ यह है कि अश्विनी कुमार जैसे स्वर्ग के वैद्य है, स्वर्ग लोक के वैद्य है अश्विनी और कुमार। तो अश्विनी कुमार हर रोगों से, हर प्रकार की पीड़ा से वो उन्हें चिकित्सा देते हैं और मुक्ति दिलाते हैं। ठीक उसी तरह यदि आप चाहते हैं कि मुझे कोई पीड़ा ना हो, मुझे कोई कष्ट ना हो, मुझे कोई रोग ही ना हो, तो इसके लिए आपको केवल जो मतलब भूलोक के भू भूगता भूगता अश्विनी सुतो, इसका अर्थ यह है कि धरती के जो अश्विनी सुत यानी कि अश्विनी और कुमार है, तो उन दोनों को यदि आपने आदर किया यानी कि उनका सत्कार किया, तो आपको जीवन में कभी भी रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो क्या क्या वो दोनों अश्विनी कुमार है धरती लोक के, तो ऐसा कहा गया है परिश्रमों और मित आहार, मतलब परिश्रम करना है और आपको परिमित आहार, मतलब जितने आपको मात्रा में चाहिए उतनी मात्रा में आपको सेवन करना है। मतलब आपको अपने लिए सामान्य तरह जैसे मतलब अन्न की उचित मात्रा जो बताई गई है ayurveda में, और कितनी मात्रा में कैसा कैसा करना है वो भी हम आगे उसका सत्र में सूत्र के रूप में बताते रहेंगे। फिर जब पाचक पित्त के ऊपर सत्र होगा तो उसमें हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो जितनी आपको पाचन शक्ति है, अपने पाचन शक्ति के आधार पर आपको अपने आहार की परिचित मतलब लेना है, जितना कि वो हजम हो सके, तो उतनी ही मात्रा को ये मात्राहार या तो मिताहार ऐसा नाम से जाना जाता है। और ये वशिष्ठ संहिता का में भी ये उल्लेख है, तो आप उसका भी मतलब चाहे तो वशिष्ठ संहिता में भी आप देख सकते हैं। तो ये हमारा आज का सत्र मतलब सूत्र हो गया। अभी हम एक सिद्ध योग की चर्चा करेंगे। अभी देखेंगे जिधर भी देखो केवल हृदय का रोग, हार्ट अटैक। कोई बोलता है कि कोरोना के कारण हार्ट अटैक हो रहा है, कोई बोल रहा है कि वैक्सीन के कारण हार्ट अटैक हो रहा है, कोई बोल रहा है कि रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ गई है, एक घट गई है, इसके लिए हार्ट अटैक हो रहा है। कोई मतलब जिसके मुंह में जो आ जाता है वो बोल देता है, क्योंकि मतलब जीवा में हड्डी तो नहीं है, वो मांस का ही मतलब टुकड़ा है, वो जिधर मुड़ोगे उधर मतलब मुड़ेगा, उसमें तो हड्डी नहीं है, इसलिए जिसके मुंह में जो आया वो बता देता है और बोल देते हैं। और बोलने के लिए वचन का दरिद्रता ऐसा कहा गया है, मतलब बोलने के लिए थोड़ी पैसा लगता है, तो पैसा यदि लगता है तो बोलने में थोड़ा विचार करते हैं, अरे इतना पैसा खर्चा हो जाएगा, मुझे सोच समझ कर बोलना है, तो बोलने के लिए तो पैसा नहीं लगता है, जो मन में आया मन में आया बोल दो चले जाओ। तो इसके लिए जो जिसके मन में जो आता है बोल देता है। परंतु हम ayurveda में आ, मतलब चिकित्सा तो औषधियां तो बहुत कुछ है, परंतु हम औषधियों के विषय में चर्चा न करके कुछ उपचारों के विषय में जो कि आपके आसपास ही मतलब उपलब्ध हो सके, इतना सरल सरल जो प्रयोग जो कि गद निग्रह में बताया गया है, बृहत निघंटु रत्नाकर में बताया गया है, चरक संहिता में बताया गया है और अष्टांग हृदय में भी कुछ कुछ मतलब प्रयोग बताया गया है। मैं उनमें से कुछ सटीक मतलब प्रयोग जो है एकदम सरल सरल प्रयोग मैं आप लोग के सामने बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले ऐसा कहा गया है कि जो तरबूज होता है, तरबूज अभी भी मतलब बाजार में आपको देखेंगे तो तरबूज खाने को मिलता है। तो तरबूज खा मतलब लेके आइए घर पे और लोग बोलेंगे कि ये क्या बोल रहा है, ये तो गर्मी के मतलब मौसम में ग्रीष्म ऋतु में खाने का आहार है। परंतु ध्यान दीजिए, जब हमारे हेमंत ऋतु चर्या के ऊपर चर्चा चल रहा था तो उसी समय हमने कहा था कि तरबूज का भरपेट मात्रा में सेवन करना है, गन्ने का रस, और गन्ने का रस नहीं पीना है। गन्ना आपको प्रतिदिन रात को सोने से पहले उसको चूसते हुए आपको सोना है, चूसने के बाद में आपको सोना है। ये आपको ऐसा करेंगे तो ये वायु का जो कोप है, प्रकोप है, उससे आप बच सकेंगे, क्योंकि आपके शरीर में कफ की मात्रा अभिवृद्धि होगी और कफ की मात्रा अभिवृद्धि होगी तो वायु अपने आप में समन हो जाएगा। तो यदि तरबूज यदि ला करके खाते हैं, खाने के बाद में उसके बीजों को क्या करना है, फेंकना नहीं है। और ये जो फेंकने की बात है, ayurveda में इसका विरोध है, क्योंकि ayurveda में कहा है कि किसी भी वस्तु को, किसी भी चीज को आपको फेंकना नहीं है, क्योंकि सभी वस्तु मतलब हमारे मतलब ये संसार में जो भी है, कुछ भी फेंकने योग्य, त्यागने योग्य, वर्जन करने योग्य कुछ भी नहीं है। वो आपके लिए त्याग करने वस्तु, त्याग करने जैसी है, योग्य है, परंतु वो दूसरों के लिए औषधि का काम करेगा। इसीलिए कुछ भी आपको त्याग नहीं करना है, मतलब आपको फेंकना नहीं है, ये हमको ध्यान में रखना है। तो हम जो तरबूज खाने के बाद में उसका जो बीज है उसको थोड़ा धूप में सुखा लीजिए, फिर उसको थोड़ा लो- जो तवा है, अ, तवे के ऊपर जैसे रो, रोटी सेकते हैं उसको फिर मतलब थोड़ा सेक लेना है, और मतलब सेक करके उसको मतलब रख लेना है। और एक ही साथ में आधा आधा तोला, आधा आधा तोला यानी कि आप पांच ग्राम छह ग्राम ऐसा मान के चलिए, तो आधा आधा तोला पानी में उसको मतलब पाउडर बना के रख लीजिए, चूर्ण बना के आधा आधा तोला की मात्रा में उसको सुबह शाम सुबह शाम आपको खाली पेट में सेवन करना है। यदि आपको एक महीना तक सेवन कर लिया ये हेमंत ऋतु में, शिशिर ऋतु में, तो आपको एक वर्ष तक जो है आपका हृदय का कोई भी संबंधी, आपको हृदय ब्लॉक नहीं होगा, हार्ट अटैक नहीं आएगा, हार्ट में एंजाइना पेन नहीं होगा, या तो आपको अ, मतलब रिदम की कोई समस्या होगी तो वो भी नहीं होगा, ब्रेथलेस हो जाता है तो वो भी नहीं होगा, पूरा दूर हो जाएगा। ये आपको मतलब बहुत अच्छा है, ये प्रयोग आप कर सकते हैं। अभी जो लोग गांव में हैं तो बोलेंगे कि हमको तरबूज तो नहीं मिल सकता, हमारे पास तरबूज तो नहीं है। तो गांव में आप एक मानेंगे कि जो गाजर होता है, गाजर तो गांव में बहुत सारा मिलता है, आप पतला पतला गाजर लेके आइए, मोटा मोटा गाजर मत नहीं लाना है। भाई, मतलब लोग,
वैद्य जी क्षमा करना, आपकी आवाज नहीं आ रही।
हेलो, अभी अभी सुनाई दे रहा है मेरी आवाज?
जी वैद्य जी, आपकी आवाज स्पष्ट आ रही है, आप व्याख्यान जारी रखें।
हाँ हाँ हाँ, जी जी जी।
और लोगों को मालूम है कि अभी व्याख्यान चल रहा है फिर भी वो फोन कर देते हैं। हाँ तो क्या बोल रहा था मैं, हाँ वो गाजर की बात चल रही थी। तो पतला पतला गाजर आपको मतलब लेके आना है, जो कि एकदम लाल लाल रंग का आपको दिख रहा हो, तो उसको ला करके उसको पीसना है, एकदम इमाम दस्ता में पीस लीजिए या तो मिक्सी में उसको पीस लीजिए। और कम से कम उसका कितना होना चाहिए ना, दस से बारह तोला होना चाहिए। दस से बारह तोला यानी कि आप उसको सौ से एक सौ बीस एम एल ऐसा मान के चलिए। और उसमें आपको दो तोला उसमें या तो डेढ़ तोला आपको उसमें मिश्री मिलाना है, मिश्री का चूर्ण मिलाना है, या तो बुरा खांड कंद शर्करा जो आपको मतलब मिलाना है, परंतु उसमें शुगर नहीं मिलाना है, ये ध्यान में रखना है। तो उसमें मिश्री मिला करके आप उसको सेवन करने के लिए दे देंगे। तो यही मतलब उपाय करेंगे, मतलब केवल सुबह में केवल सेवन करना है, और उसको भी सुबह मतलब सूर्योदय से पहले आपको सेवन करना है। तो देखेंगे इसमें इतना अच्छा आपको मतलब ऊर्जा मिलेगा, हृदय को बल मिलेगा कि आप पहाड़ भी मतलब एवरेस्ट पहाड़ भी चढ़ सकेंगे। तो मतलब आपको भारतीय का भारत का झंडा वहां पे ध्वजा फहरा करके वो आ सकते हैं, मतलब हृदय को इतना बल मिलता है। और जिनको मतलब प्राणवायु की केवल अकेला प्राणवायु की दिक्कत होती है, तो केवल गाजर का रस यदि इस प्रकार से सेवन कर दिया गया, एक महीना सेवन करेंगे तो आपको पहले ही खुराक से ही आपको बहुत अच्छा परिणाम मिल जाता है। ठीक उसी तरह मैं और भी एक प्रयोग बताता हूँ। जो लोग बोलेंगे कि हम गरीब लोग हैं, गाजर नहीं मतलब ला सकते, उसको खरीद के लाना पड़ता है, तो उनके लिए भी मैं और एक उपाय बता देता हूँ। ये जो सेवती का पुष्प होता है, जिसको गुलदावती के नाम से जाना जाता है, उर्दू भाषा में गुलदावती और संस्कृत में उसको सेवती के नाम से जाना जाता है। उसमें चाहे आप सफेद रंग का लीजिए, लाल रंग का लीजिए, पीला रंग का लीजिए, गुलाबी रंग का लीजिए, या तो नीला रंग का लीजिए, बैंगनी रंग का लीजिए, जो भी आपको मतलब जो आपके अपने रंग के हिसाब से, क्योंकि लोग बोलते हैं ना ये मेरा मतलब फेवरेट कलर है, तो अपने प्रिय रंग के हिसाब से भी आप गुलदाउदी चयन करिए, मतलब सेवती का चयन करिए और उसको लाइए। और ला करके उसको क्या करना है, जैसे गुलकंद बनाते हैं, गुलाब के फूल की गुलकंद बनाते हैं, पलाश के फूल की गुलकंद बनाते हैं, मोगरा के फूल की गुलकंद बनाते हैं, केतकी का गुलकंद बनाते हैं, ठीक उसी तरह इसका भी गुलकंद बनाइए। और गुलकंद बना करके एक एक चम्मच सुबह में शाम को, सुबह शाम को, सुबह शाम इसको खाली पेट में एक एक चम्मच इसको चबा चबा करके खाइए। तो इसका भी इतना अच्छा परिणाम है कि हृदय का सारे रोग को ये ठीक कर देता है। ये गरीब लोगों का, ऐसा माने कि ये गरीब लोगों का नागार्जुन रस है, गरीब लोगों का ये जहर मोहरा है, या तो गरीब गरीब लोगों का ये याकुती रसायन है, ऐसा मतलब आप मान करके चलिए। ठीक उसी तरह और एक उपाय है कि जो चंदन का जो मतलब होता है ना हमारे घर में, जो पूजा के घर में मतलब होता है चंदन की लकड़ी, परंतु वो कम से कम चालीस साल का पुराना चंदन का पेड़ का लकड़ी होना चाहिए। आजकल क्या करते हैं, बारह साल में, पंद्रह साल में, बीस साल में चंदन के पेड़ को काट देते हैं, क्योंकि उसको मतलब आजकल चंदन का बहुत मतलब उसमें दो नंबर का व्यापार होता है और उसको दो नंबर में उसको बेचते हैं, मतलब काला जो बोलता है ना, काला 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 कारनामा, या तो क्या बोलते हैं उसको, मतलब ऐसा मान लीजिए दो नंबर का धंधा वो व्यापार करते हैं, तो वो उसमें वो मतलब प्रकृति से, प्रकृति के आधार पर वो सही नहीं होता है, क्योंकि कम से कम चालीस साल तो उसको चाहिए ही चाहिए। तीस से चालीस साल के भीतर जो है उसके अंदर वो विषमता दूर हो जाती है और उसमें वीर्य पाक होता है, ऐसा कहा जाता है। तभी जाके वो औषधि सेवन करने के योग्य बन जाती है या तो औषधि के योग्य बन जाती है। परंतु यदि तीस साल से पहले यदि मतलब हमने उसको आ, मतलब काट दिया या तो उसका सेवन किया या तो कुछ किया, तो पूजा में भी उसका लाभ नहीं मिलेगा, ये ध्यान में रखिए। तो जिसको आ, मतलब चाहिए वो कर्नाटक से या तो बेंगलुरु से जिसका को, कोई जान पहचान हो तो वहीं से मतलब मंगाए। तो कर्नाटक जो सरकार होता है ना, वो चालीस साल के बाद में वो पूरे भारत भर में वो बेचते हैं, अपना कर्नाटक सरकार का एक सील लगा करके उसको बेच देते हैं और अच्छे दामों में बेचते हैं। तो जिनका भी मतलब कोई बेंगलुरु में जान पहचान हो तो आप वहां से अच्छा वाला एक नंबर गुणवत्ता वाला, अच्छी गुणवत्ता वाली चंदन ला सकते हैं, सफेद चंदन। तो सफेद चंदन को क्या करना है, आपको घिसना है पानी में। पानी में घिसते हुए कितना घिसना है ना, कम से कम उसमें एक चम्मच यानी कि पांच ग्राम तो होना ही चाहिए उसका चंदन का आ, मतलब घिसा हुआ। फिर उसमें आ, जो मिश्री होता है, ताल का मिश्री होगा तो या तो खजूर का गुड़ होगा तो अति उत्तम है, बहुत अच्छा मतलब गुणवत्ता को बढ़ जाता है, सोने पे सुहागे जैसा काम करता है। तो उसमें आधा चम्मच उसमें मिला करके उसको चाटते हुए सेवन करना है, मतलब उसको अवलेह की भांति उसको चाटना है। और अवलेह की भांति जब चाटेंगे ना तो उसमें बहुत अच्छा परिणाम मिलता है। मैं अभी क्योंकि हृदय के विषय में बात चल रही है तो मैं बता दूं, जब हमारे रात्रिचर्या दिनचर्या के ऊपर चर्चा होगी तब तो मैं अच्छे से बताऊंगा उसका क्या क्या रहस्य है। ऐसा कहा गया है ayurveda की दिनचर्या रात्रिचर्या हमारे चर्या पंचक में कि आपको जब मतलब शौच करने के लिए जाना हो तो अपने घर से बाहर निकलना है, जहाँ पे पेड़ पौधे या तो मतलब जमीन मतलब होती हो, मतलब एकदम खाली जगह, वहां पे जाकर के आपको सूर्योदय से पहले उस मुहूर्त के बाद में आपको मतलब उस मुहूर्त में आपको अपना शौच क्रिया स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। यदि उस मुहूर्त में यदि आपको अपने घर से बाहर जाकर के यदि शौच स्नान से निवृत्त होते हैं, आप मतलब लिख लिख करके लीजिए कोरा कागज पे या तो कहीं पे भी, आपके जीवन भर में जो हमारा जो बारह अर्गान्स है वो बारह अर्गान से कोई एक भी अर्गान कभी खराब नहीं होगा, लिख करके ले लीजिए। परंतु उस मुहूर्त में आपका शौच स्नान आदि से निवृत्त होना चाहिए और वो भी घर के बाहर अधिक खुली जगह पे होना चाहिए। तो आप अभी कल्पना करिए या तो ये विचार करिए कि हमारे जो पूर्वज थे बीस साल तीस साल पहले चले जाइए, ये जब टॉयलेट का ये सब मतलब ड्रामा नहीं चल रहा था, प्रदर्शन नहीं चल रहा था, अभी तो केवल टॉयलेट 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 के नाम से तो फिल्म भी एक बन गई है कि हर घर में टॉयलेट होना चाहिए। और वहां पे ऐसा दिखाया गया है कि हीरोइन बोलती है तुम्हारे घर में टॉयलेट नहीं है तो मैं तुम्हारे घर में नहीं आऊंगी, ये मतलब दिखाया कर रहा है। और इसीलिए ऐसा कर रहा किया जा रहा है कि जिसके घर के अंदर टॉयलेट रहता है उसके घर में ज्यादा रोग होता है, अधिक मानसिक विकृत होती है और सब जो है ना हाई बीपी के शिकार हो जाते हैं, हृदय रोगों के मरीज हो जाते हैं। इसके लिए अपने इन रोगों के रोगों से चंगुल से बचना है तो आपको घर से बाहर शौच के लिए जाना चाहिए और एकदम मतलब खुली जगह, खाली जगह पे। तो ये तो किस, इसका क्या रहस्य कारण है, हम चर्या पंचक में चर्चा करेंगे। अभी हृदय के विषय में चर्चा चल रहा था तो हमने बता दिया। तो यहीं पे हमारा जो सिद्धि योग है यहीं पे इसको विराम देते हैं। अब हम चर्चा करते हैं apan vayu में जो महिलाओं का यदि कुछ होता है तो उसमें क्या क्या है जो कि हम उसको घर पे ही रह करके हम उसका मतलब सेवन कर सकते हैं और apan vayu के विकृति से बच सकते हैं। तो सबसे पहले आता है, अभी आंवले का सीजन चल रहा है ऋतु, तो इसलिए मैं आंवले को ही प्रथम आरंभ करता हूँ, क्योंकि आंवले को धात्री कहा गया है। धात्री यानी कि धाई माँ, जब मतलब हमारा जन्म होता है, माँ से जन्म होती है और धाई माँ हमारा जन्म कराती है, और जन्म होने बाद में मौसी हमें सबसे पहले गोद में लेती है। इसके लिए ayurveda में भी कहा है कि माँ धात्री और मौसी यानी कि स्वसा, स्वसा नहीं, उसको मासा या ऐसा कुछ मतलब संस्कृत में नाम है, मैं भूल गया हूँ। तो ये तीन जनों का यदि आश्रित में रहता है कोई भी बच्चा या बालक हो बालिका हो कोई भी, तो उसको कभी भी मतलब उसके जीवन में संकट आ ही नहीं सकता। तो इसीलिए ayurveda में त्रिफला को लिया गया, हरितकी माँ का माँ का दर्जा मिली है, बेहड़ा को मौसी का दर्जा मिला है, और आंवले को धात्री यानी कि धाई माँ ऐसा दर्जा मिला है। मतलब वो हमें जन्म कराती है। तो इसका अर्थ यदि हम परोक्ष भाव में लेंगे, इसका अर्थ ये समझेंगे, तो यदि हम आंवले का सेवन कराते हैं तो हमें वो जन्म कराता है, मतलब वो हमें बार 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 हमारे काया का कल्प कराता रहेगा, मतलब बार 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 जो है हमारा नया जन्म होता रहेगा, नया जन्म होता रहेगा, प्रतिदिन नया जन्म होता रहेगा। इसीलिए कहा गया है कि आप बीच में यदि चाहे तो हरितकी को बंद कर सकते हैं, बेहड़े को बंद कर सकते हैं, परंतु आंवले को कभी भी पूरे जीवन भर बंद नहीं करना है। केवल रविवार को, बुधवार को, प्रतिपदा तिथि, षष्ठी तिथि, अष्टमी तिथि और एकादशी तिथि, ये इतने दिनों में आपको सेवन नहीं करना है। बाकी सब दिनों में आप इसका सेवन कर सकते हैं। किसी दिन आंवले के ऊपर अलग से चर्चा सत्र करेंगे तो उसका पूरा रहस्य विधि पूरा हम आपको बताएंगे। तो जो आंवला सेवन करने के बाद में उसका हम क्या करते हैं, आंवले का छिलका ले लेते हैं उसका, और उसका जो अंदर का जो बीज होता है उसको कोई लोग क्या करते हैं, फेंक देते हैं, ये कुछ काम का नहीं है, ऐसा फेंक देते हैं। परंतु ayurveda कहता है कि कुछ भी फेंकना नहीं है, ये आपको समझना है। कुछ भी, चाहे आप मतलब केले खाते हो तो केले को भी फेंक देते हैं, नारियल का पानी पीते हैं तो उसको भी फेंक देते हैं, परंतु उसको भी फेंकना नहीं है। यदि हम घर का धुआं भी होता है ना, तो घर का भी धुआं के भी वो गृह धूम के नाम से वो औषधि में मतलब प्रयोग में आता है, मतलब उसको गृह धूम ऐसा कहा जाता है, मतलब घर का धुआं है और वो औषधि में प्रयोग होता है। इसलिए कुछ भी हमको फेंकना नहीं है। जो हम जो कपड़े पहनते हैं ना, वो कपड़ा भी यदि मतलब मैला हो गया, पूरा फट गया, पूरा आ, मतलब जरा जीर्ण हो गया, तो उसको भी फेंकना नहीं है, उसको भी मतलब भस्म कर, जला करके भस्म कर दो। और आ, मैं उसके औषधि के नाम नहीं बताऊंगा, अभी समय आएगा तो बताऊंगा, नहीं तो फिर लोग बोलेंगे अच्छा वैद्य लोग हमको ये कपड़ों का राख भी खिला देते हैं, ऐसा <laughs> मतलब ये लोगों को लगेगा। अभी तो किसी ने, अरुण भैया ने एक वीडियो डाला था, मैंने देखा था, मुझे भेजा था उन्होंने, कि कोई जैन मुनि ने बताया कि हैदराबाद में बायोकेमिस्ट का कोई ऐसा कोई है छात्र जिसने एक उपाय सोचा कि पूरा हैदराबाद का जितने सारे जो टॉयलेट का जो मल यानी कि जो बिष्ठा जो लेटरिन का जो मतलब जमा होता है वहां पे, और इतना गंदगी था तो वो मतलब वो शहर में कोई जाता नहीं था उस जगह पे, तो उन्होंने बायोकेमिस्ट्री का कुछ सहारा लिया, उसने कुछ लवणाद्रक मतलब लवणार्द्रव उसमें मतलब ढाल करके लवण द्रावक ढाल करके उसको पीला रंग से सफेद कर दिया, फिर उसको गंधहीन कर दिया, फिर उसको सुखा करके चूरा बना करके उसको कानपुर भेज दिया गया उत्तर प्रदेश में, और वो बहुत सारे गुटखा में उसका पाउडर उसको मिक्स करके मतलब लोगों को खिला दिया। और मैं एक बात बता दूं, ये चर्चा चल रही तो क्योंकि ये सारा का सारा apan vayu के ऊपर ही चर्चा चल रही है इसलिए मैं बता रहा हूँ। और ये कहानी के माध्यम से थोड़ा थोड़ा उदाहरण देंगे ना तो सबको समझ में आएगा और वहां पे अच्छी तरह से स्मृति बनी रहेगी, मतलब स्मरणीय बनी रहेगी। तो आप देखेंगे थोड़ा तीस तीस वर्ष चालीस वर्ष पहले चले जाइए, गांव में किसी को यदि पकड़ा पकड़ा जाता था कि ये तंत्र काम करता है, तांत्रिक का काम करता है, ये लोगों को मारता है, या तो मेरे बहन को या तो मेरी बेटी को या मेरे बच्चे को ये बिगाड़ देता है या तो फिर उसको नष्ट कर देता है, ये ऐसा कर देता है वैसा कर देता है। तो जब किसी को पता चल जाता था तो सारे गांव वाले एक हो जाते थे, मिल जाते थे और एकत्र होकर के उसको पकड़ते थे और उसके भी एक उससे भी बड़ा तांत्रिक को बुलाते थे, उसके एक मतलब पलंग का पूजा करते थे, उसको खाट पूजा ऐसा कहा जाता था। तो जो पलंग है वो अपने मतलब लकड़ी का वो खट होता था, मतलब खाट पलंग होता था और उसमें रस्सी से बांधा जाता था और उसको चारों उसके जो मतलब चरण होते थे कल पलंग के, तो चारों व्यक्ति उसको पकड़ते थे और उसको मंत्र पाठ करता था वो बड़ा तांत्रिक, तो वो पलंग उसको लेके जाता था, मतलब वो चारों को व्यक्ति को जहां पे तांत्रिक बैठा था वो मतलब बैठा रहता था तो उसी जगह पे वो पलंग जाके गिरता था। तो तांत्रिक मतलब पकड़ते थे, तांत्रिक को लोग पकड़ते थे, उसको लाते थे, मतलब मारते नहीं थे। आजकल जला देते हैं मार देते हैं, ऐसा नहीं है। पहले का क्या नियम था मालूम है उसको, मतलब पहले तो घर से बाहर जाते थे, गांव के बाहर जाते थे, मतलब शौच करने के लिए, दस्त को करने के लिए, पेट साफ के लिए, तो वहां से विष्ठा लेकर के आते थे। वो किसी का भी विष्ठा हो वो लेकर के आते थे, जितना मतलब ताजा विष्ठा मिला वो ताजा विष्ठा यानी कि मल निकल के आते थे और उसको एक लोटे के पानी में उसको घोलते थे और वो पूरा पानी उसको पिला देते थे। और उसका बत्तीस दांत जिसका होता है उसका मंत्र जल्दी सिद्ध होता है, ये मान मतलब ध्यान में रखिए। और आप लोगों को मैं अभी चर्चा चल रहा है तो मैं बता दूं, जिसका बत्तीस का बत्तीस दांत होता है उसके जो पांचों वायु, पांचों पित्त, पांचों कफ और उसका बरकरार रहता है, एकदम सम मात्रा में रहता है। जिसका तीस मतलब दांत होते हैं उसमें थोड़ी गड़बड़ होती है। मैं पूरी बात यहाँ पे नहीं बताऊंगा, नहीं तो किसी किसी को खट्टा लगेगा कि अरे मेरे तो अट्ठाईस दांत है, मेरे तो छब्बीस दांत है, अच्छा ऐसा होता है क्या, मतलब ये वैद्य तो हमारे बारे में बुरा बोल रहे हैं, ऐसा लगेगा, इसलिए मैं नहीं बताऊंगा अभी। जब समय आएगा तो मैं उस समय पूरा रहस्य के साथ मैं बताऊंगा।
तो उसका जो जिन जिन तांत्रिकों का आप देखेंगे जो भी तांत्रिक काम करते हैं ना, मंत्र से झाड़ा फूंका करते हैं, उनका आप गिनेंगे तो ऊपर सोलह नीचे सोलह आपको मतलब दान मिलेगा। तो, तो बत्तीस दांत जो होते हैं उनका मंत्र सिद्ध होता है। बत्तीस से यदि इकतीस या तो तीस हो गया तो मंत्र सिद्ध नहीं होता। तो उनका एक या दो दांत वो तोड़ते थे, फिर वो जो बिष्ठा वाला जो पानी है उसको पिलाते थे, जिससे कि पूरा उसका शरीर ही पूरा एकदम अपवित्र हो जाएगा, फिर वो आगे वो उसका तंत्र काम ही नहीं करेगा। इसलिए उसको जबरदस्ती नाक पकड़ करके हाथ पैर बांध करके वो छटपटा रहता था, फिर भी उसको बांधते थे। अभी इसमें कितना अच्छा है कितना बुरा है वो तो नहीं मालूम, परंतु मैंने बचपन में बाल्यावस्था में देखा है कि ऐसा लोग करते थे। और जो लोगों को लोगों को मैंने बचपन में पूछा, उस समय मेरी आयु कितनी थी, सात साल आठ साल इतनी मेरी आयु थी। तो मैं लोगों को पूछता था ऐसा करने से क्या होगा, ये तुम मल उसको क्यों पिला रहे हो, अरे मतलब तो लोगों को उल्टी हो जाती है देख करके, तो उसको क्यों पिला रहे हो, पीने का खा थोड़ी मतलब चीज है। बोले कि बच्चा तुम अभी छोटे हो, जब बड़े हो जाओगे तो तुम्हें सब समझ में आएगा। तो अभी सही बात है कि जिनका बत्तीस दांत मतलब कम होता है या तो जिनको मल विष्ठा यदि खिला दिया जाता है पिला दिया जाता है, फिर उनका कोई मंत्र जो है काम नहीं करता है। और ये जो गुटखा में ये सब विभिन्न प्रकार के मल या तो मूत्र या तो अन्य अन्य पदार्थ उसमें मिला करके घुला करके जो दिया जा रहा है, इसका क्यों क्या है मतलब मालूम है कि अभी भी कुछ लोग हैं जो कि ब्राह्मण परिवार से है या तो अन्य अन्य हिंदू धर्म से सनातनी है, वो मंत्र का जाप करते हैं। क्योंकि जिधर भी देखो आश्रम खुल रहे हैं, गौशाला खुल रहा है, हर कोई माला जप करते करने लगा है, कोई हरे कृष्णा, कोई राधे राधे, कोई हरि ओम, कोई मतलब राधा स्वामी, मतलब सब विभिन्न प्रकार के धर्मों में आश्रम में बंट गए हैं। तो सबको पता चल गया है, जो विधर्मी है उनको पता चल गया है, यदि इनका धर्म, यदि वो धर्म के प्रति रुचि बढ़ रही है, यदि इनका धर्म शक्ति यदि बढ़ गया, आध्यात्मिक शक्ति बढ़ गया, तो उनके सामने तो हम तुच्छ है। और आगे जो मतलब शक्ति जो युद्ध होने वाला है वो तपों से तोपों से युद्ध होने वाला है। मतलब तप, तप शक्ति और तोप शक्ति। तोप शक्ति यानी कि जितने सारे विमानिक जो अस्त्र शस्त्र है उसके साथ में तप यानी कि जो तपस्या करते हैं साधु सन्यासियों के साथ में युद्ध होने वाला है, किसी सैनिक का सैनिक के साथ में आगे भविष्य में युद्ध नहीं होने वाला। ये आपको मतलब ध्यान में रखना है। तो ये तो केवल अग्निवीर ऐसा इसलिए बिछाया जा रहा है कि भारत के भीतर कुछ ऐसे विद्रोही है, देशद्रोही है, उनके सामने से हम लोगों को सनातनियों को बचाया जा सके, इसलिए अग्निवीरों की सहायता की परम आवश्यकता है भविष्य में। तो ये apan vayu को इसलिए मतलब विकृत कर देता है। और जिनका दांत तोड़ा जाता है और इनके बाद में फिर मल यदि पिलाया जाता है तो फिर उसका उसी दिन से apan vayu, पाचक पित्त, रंजक पित्त और तर्पक कफ और उसके बाद में फिर व्यान वायु, ये सबके सब विकृत हो जाते हैं। और उसके बाद में उसके शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। फिर वो तंत्र के कुछ न योग्य रहता है, न मंत्र के योग्य रहता है, ना ही उसको मतलब कोई यंत्रवत वो काम करने के योग्य होता है। तो इसीलिए ये सब मतलब पिलाया जा रहा है।
तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आप मतलब खा रहे हैं उसमें क्या मिला हुआ है वो देखे, भले मतलब होम्योपैथी भी मतलब औषधि हो जो भी हो, वो हमें मतलब ध्यान में से देख, देखना है कि इसमें क्या मिलाया है। कोई ayurveda का पैटर्न भी औषधि दे रहा हो तो आपको देखना है कि इसमें क्या मिलाया है, तभी उसको मतलब सेवन करे, अन्यथा ना करे। जब पाचक पित्त के ऊपर चर्चा होगी तो इसमें विस्तार से हम चर्चा करेंगे कि कहाँ पे खाना चाहिए, किससे लेना चाहिए और किससे नहीं लेना चाहिए, वो वगैरह वगैरह सब उसमें मतलब है। तो जो आंवले की सेवन करने के बाद में उसके जो बीज है, उसमें बीज को आपको क्या करना है, पहले आपको तो उसको आधा घंटा भिगो देना है। आधा घंटा भिगो देने के बाद में उसको पूरा पीस लेना है। पीस करके उसका आ, मतलब पीस करने पीसने के बाद में जैसे मतलब एक तोले की मात्रा में आपको लेना है उसका बीज। बीज को आधा घंटा भिगो दीजिए, एक गिलास या तो आधा गिलास पानी में उसको पीस लीजिए, उसमें दो चम्मच मधु मिला करके उसको पीने के लिए दे दीजिए। तो सुबह शाम सुबह शाम ऐसा दिन में दो बार दीजिए। तो इसमें apan vayu जो स्त्रियों का है उसमें बहुत अच्छा काम करता है, ये ध्यान में रखिए। और इसमें apan vayu को तो काम करता है, और ये किसमें काम करता है मालूम है? जिनको तो जो ऐसा होता है ना कि मतलब चालीस साल या तो पैंतालीस साल पचास साल हो गया, उनका माहवारी रुक गई थी, परंतु कुछ समय के बाद में या तो छह महीना एक महीने एक साल के बाद में या तो दो साल के बाद में फिर से उनका माहवारी आना आरंभ हो गया। और इतना जोर से माहवारी आने लगा कि रक्तस्राव होने लगा कि वो बंद होने का नाम ले रही है। कोई बोलते हैं कि पंद्रह पंद्रह दिन तक मतलब जाता रहा है, ऐसा तो आज तक मेरे जीवन में कभी नहीं हुआ था। अभी बंद हो गया था बीच में, अभी दो साल के बाद में तीन साल के बाद में अभी ऐसा हो रहा है और ये बंद नहीं हो रहा है। तो एलोपैथी एलोपैथी के पास जाते हैं तो बोलते हैं कि ऐसा अभी तुम्हारा क्या आयु है, तो बोलते हैं पैंतालीस है, पैंतालीस है, अरे तो फिर मतलब गर्भाशय का किस काम का, निकाल दो ना ऑपरेशन करके। तो गर्भाशय को वो बोलते हैं कि ऑपरेशन कर दो, वो बोलते नहीं है कि ऑपरेशन करके गर्भाशय को निकाल दो। हाँ, कोई पढ़ा लिखा जो होते हैं ना, जो कुशिक्षित पढ़ा लिखा जो बेवकूफ होते हैं, वो पूछते तो बोलते हैं कि गर्भाशय निकाल दो, वो कुछ काम का नहीं है, वो तो बच्चेदानी है ना, बच्चा मतलब आपको थोड़ी करना है अभी। तो फिर बोलते हैं हाँ हमको तो बच्चा नहीं चाहिए अभी, तो हमारा है अभी एक दो बच्चा तो है अभी, हमको बच्चे के क्या काम है अभी, तो निकाल दो उसको। फिर हम उसको ऐसा लगता है कि वो हमारे लिए अनावश्यक है, जबकि ayurveda में ये कहा कहा जाता है तुम केले खाते हो तो केले का छिलको भी तुमको फेंकने के लिए मना किया गया है, आंवला खाते हो तो उसका बीज तुमको फेंकने के लिए फेंकने के लिए मना किया गया है। तो आप उस मतलब जरा समझो, जो भगवान ने जो प्रकृति ने हमें दिया, ये पित्ताशय दिया है, गर्भाशय दिया है, डिम्बाशय दिया है, और मतलब उपांत्र स्रोत दिया है जिसको अपेंडिक्स बोलते हैं, वो क्यों दिया है? कुछ ना कुछ उसका तो काम होगा ना। जैसे मतलब मान लीजिए कि कोई नाटक चल रहा है, उसमें कोई नट होता है, तो बिना नट के तो कभी कभी मतलब प्रदर्शन हो जाता है, नाटक मतलब उसमें मंचित हो जाता है, परंतु वो नट, नट के बिना, नट और नटी के बिना कोई नाटक थोड़ी कोई धारावाहिक आरंभ होता है। परंतु धारावाहिक के पूरे बीच बीच में फिर उनका आवश्यक ना हो तो भी चलेगा, परंतु नट के बिना तो कोई धारावाहिक नहीं होता है। ठीक उसी प्रकार ये जो गर्भाशय अन्य अन्य जो भी है, आप उसको नट मान करके भी चलेंगे तो भी मतलब कोई दिक्कत की बात नहीं है।
ठीक उसी तरह और एक मतलब है कि आंवले का रस भी मतलब आप सेवन करते हैं मधु के साथ में तो भी उसमें apan vayu में बहुत अच्छा काम करता है। ठीक उसी तरह गिलोय का रस भी सेवन करेंगे मधु के साथ में तो apan vayu को ठीक करता है। जो बासा होता है हमारा अड़ोसा जिसको बोलते हैं तो उसको भी मतलब सेवन करते हैं तो भी हमारा apan vayu के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है। ठीक उसी तरह हम जो कोई भी मतलब पूजा करते हैं, हवन करते हैं, यज्ञ करते हैं, तो हम कुश का जो बटुक होता है ना, बटुक भैरव करके हम बटुक धारण करके हम धारण करते हैं, जिसको पवित्र के नाम से भी जाना जाता है। तो जो कुश होता है लघु पंचमूल में तृण, तृण पंचमूल में उसका गिनती किया गया, कुश, काश, सर, इक्षु और दर्भ, ऐसे करके पांच को तृण पंचमूल में उसका लिया गया। और ये सारे के सारे मूत्रल है, आपको मतलब मालूम होगा। तो कुश का जो जड़ है उसको यदि मतलब सेवन करके मतलब काढ़ा बना करके सेवन करते हैं तो भी उसमें बहुत अच्छा काम करते हैं। या तो फिर जो चंदन है, चंदन मतलब उसका चूरा बनाइए, चूरा बना करके इसके यदि उसका सेवन करते हैं, मतलब चूरा को काढ़ा बना करके या तो ऐसे ही उसका पीस करके यदि सेवन करते हैं तो भी उसमें बहुत अच्छा काम करते हैं। ठीक उसी तरह अशोक का छाल भी आप लोगों को मालूम है कि अशोक अरिष्ट भी मतलब बना है स्त्रियों के मतलब विभिन्न प्रकार के योनि रोग के लिए। वो तो योनि रोग के लिए जब आपको मतलब होता है तो तब देते हैं योनि व्यापक में स्त्रियों के बहुत सारे रोगों को तो अशोक छाल ठीक कर देता है, परंतु आपको ध्यान रहे कि उनका कोई समस्या भी नहीं है, केवल apan vayu मतलब उनका मलमूत्र भी साफ साफ नहीं आ रहा है, तो अशोक का छाल उनको काढ़ा बना करके पीने के लिए दे दीजिए, या तो उनको दूध में उबाल करके वो जब दूध फट जाए तो उसको निकाल दीजिए, ठंडा होने के बाद में मधु मिला करके दे दीजिए, या तो एक चम्मच घी मिला करके दे दीजिए, तो उसमें भी बहुत अच्छा उसमें फायदा करता है। ठीक उसी तरह जो दारू हल्दी है, दारू हल्दी या तो फिर रसांजन, ये दोनों में से आप कोई भी एक लीजिए तो उसका भी काढ़ा बना करके देते हैं। दारू हल्दी का काढ़ा बना करके दीजिए, या तो रसांजन जो चूर्ण होता है शुद्ध रसांजन, जिसको शुद्ध रसोद के नाम से जाना जाता है, तो उसको भी एक एक ग्राम की मात्रा में मधु के साथ में चटाते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा फायदा करता है। ठीक उसी तरह जो गुल्लर का जो फल होता है, जिसको उदुम्बरम, उदुम्बर के नाम से जाना जाता है, गुल्लर के नाम से जाना जाता है, उसका फल का चूर्ण भी मतलब बना करके एक एक चम्मच की मात्रा में पानी से यदि दे दिया गया तो भी बहुत अच्छा काम करता है। ठीक उसी तरह हमारा जो बला नाम का जो वनस्पति है, बला को उसको बरियार ऐसे नाम से भी मतलब जाना जाता है। तो आप मतलब बला का मूल का काढ़ा बनाकर भी सेवन करेंगे मधु मिला करके, या तो दूध के साथ में काढ़ा मतलब उसको बना करके दुग्ध पाकम, बला दुग्ध पाकम ऐसा कहा गया है, तो उसको भी यदि सेवन करते हैं तो भी वो बहुत अच्छा काम करता है। यदि बला मूल यदि आपके क्षेत्र में न मिले तो आप अति बला का पत्ते का रस मधु मिला करके सेवन करने के लिए देंगे, तो उसमें भी apan vayu को बहुत अच्छा मतलब काम करता है। कुछ कुछ जो महिलाएं मदिरा पान करती है, मतलब जो शराब का सेवन करती है, मतलब पहले नहीं करती थी, तो हो सकता है पहले भी करती होंगी, क्योंकि ये सब ayurveda में वर्णन है। तो पहले राजकुमारियां या तो अन्य अन्य जो पटरानियां वो सब मतलब करती होंगी, जो राक्षस प्रवृत्ति के असुरी आसुरी प्रवृत्ति के जो महिलाएं होती थी, रानी होती थी, तो वो सब करती होंगी। वो तो इसके विषय में हम कह नहीं सकते, क्योंकि कहेंगे तो भी सही बात नहीं है। तो जो मदिरा मतलब जो पान करते हैं तो उनके लिए क्या करना है कि जो लज्जालु होता है ना, लज्जालु यानी कि जो लाजवंती, उसका मतलब लेके आना है, पत्ते का रस निकालना है और पत्ते का रस निकाल करके उसको मधु के साथ में उसको सेवन करने के लिए देना है, तो उसमें भी बहुत अच्छा फायदा करता है। ठीक उसी तरह जो बबुल का जो गोंद होता है, बबुल का गोंद उसको लेके आइए, उसको सबसे पहले उसको थोड़ा मतलब भिगो दीजिए, लगभग आधा घंटा पानी में भिगो दीजिए। तो कितना भिगोना है, मतलब मान लीजिए कि आपने 100 ग्राम लेके आए बबुल का गोंद, तो उसको 100 ग्राम, डेढ़ सौ, दो सौ ग्राम पानी में उसको भिगो दीजिए, पहले धो दीजिए, तो, तो थोड़ा कठिन कड़क होता है, तो पहले धो करके मतलब हाथों से मतलब मर्दन करके अच्छे से साफ करके धो करके फिर उसको 200 पानी में 200 ग्राम पानी में उसको भिगो दीजिए। तो देखेंगे सारे के सारे पूरा फूल जाएंगे, तो उसमें पानी आपको नहीं मिलेगा, पूरा पानी उसमें विलीन हो जाएगा। फिर उसको क्या करना है, 50 ग्राम घी के साथ में आपको उसको भुनना है, लोहे के कढ़ाई में या तो, तो नहीं कढ़ाई में ही वो ठीक रहेगा, तो कढ़ाई में उसको भुनना है। भुनने के बाद में देखेंगे पूरा एकदम मतलब सूख जाएगा वो, और वो मतलब पाउडर पाउडर जैसा, मतलब पूरी तरह से चूर्ण नहीं होगा, उसमें जौ कुट रहेगा। आपको फिर उसको क्या करना है, निकाल करके गरम गरम ही आपको इमाम दस्ते में कूटना है, तो चूर्ण बन जाएगा। उसका लगभग दो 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 ग्राम के हिसाब से लेंगे मधु के साथ में, तो उसमें मधु के साथ में लीजिए या तो दूध के साथ में लीजिए, जैसा भी लेंगे तो उसमें बहुत अच्छा फायदा करता है। ठीक उसी तरह इसमें apan vayu को ठीक करने के लिए आपको मतलब मालूम होगा कि कषाय रस जो है वायु को बढ़ाता है, ये ऐसा मतलब कहा जाता है। परंतु ये जो apan vayu है ये क्योंकि ये साधु है और साधुओं को कषाय रस बड़ा ही प्रिय है, इसके लिए अपान apan vayu को कसैला और मधुर रस दोनों मिला करके तो यदि सेवन करते हैं तो उसमें बहुत अच्छा परिणाम मिलता है। क्योंकि हमने भी मतलब देखा है इसका जो जो मतलब होता है ना आम का आम का छाल, आम का छाल हमने प्रयोग करके देखा, आम के पत्तियों का रस भी प्रयोग करके देखा, जामुन का जो छाल है वो भी प्रयोग करके देखा, जामुन का पत्तियों का रस भी हमने प्रयोग करके देखा। ठीक उसी तरह जो पाठा नाम का जो वनस्पति जिसको अम्बष्ठा के नाम से जाना जाता है, तो पाठा का जड़ का मूल का भी आ, मतलब उसको काढ़ा बना करके चूर्ण बना करके हमने प्रयोग किया, तो उसमें भी बहुत अच्छा हमें फायदा मिला। तो मुझे फिर मतलब समझ में आया कि जो आम है, जामुन है, ये जो पाठा है, ये तो सारे के सारे कसाय रस है, कसाय रस से परिपूर्ण है, मधुर रस थोड़ा थोड़ा है, तो ये apan vayu को कैसे ठीक किया, फिर मुझे समझ में नहीं आया। तो फिर मतलब कौतूहल बस, मतलब थोड़ा जिज्ञासा बस जो भी आया, तो मैंने उसको बोला तो पहले आम का छाल का काढ़ा या तो आम का पत्ते का रस उसको पीस करके पहले सेवन करना है 3 दिन। यदि उसको मतलब मैंने ऐसा नहीं बोला कि काम नहीं करेगा तो ये खाना है, मतलब आंवले का या तो दूसरा दूसरा, मैंने उसका इसका ऐसा बोलता था कि पहले 3 दिन ये आम का छाल का काढ़ा बना करके या तो पीस करके पीना है, 3 दिन के बाद में फिर तुझे ये 7 दिन या तो 10 दिन ये सेवन करना है, और ऐसे में 15 दिन हो जाएगा, और 15 दिन के बाद बाद में मुझे बताना है। तो आपको आश्चर्य लगेगा वो 3 दिन में ही apan vayu उनका ठीक हो जाता था, और बोलते थे मेरा तो एक ही दिन में 2 दिन में ठीक हो गया, क्या उसको भी मतलब करना जरूरी है, आगे इसको करना जरूरी है? तो मैं सोच में पड़ जाता था, अरे ये apan vayu को मतलब ये कषाय रस कैसे ठीक करता है, क्योंकि कषाय रस कटुतिक्त कषायम च वातम वर्धयति, ऐसा चरक संहिता में विमान स्थान में वर्णन है और सूत्र स्थान में भी वर्णन है, और इसी बात को सुश्रुत जी, वाग्भट जी सभी कहते हैं। तो ये apan vayu को कषाय रस कैसे मतलब ठीक करता है, ये समझ में नहीं आया। तो बाद में मैंने भाव प्रकाश निघंटु, धन्वंतरी निघंटु, फिर द्रव्य गुण विज्ञान, अन्य अन्य मतलब सब निघंटु, शशायन निघंटु, फिर हरित संहिता, गुणधर्म विज्ञान, ये सब मतलब उसमें देखा। तो सभी जो निघंटु शास्त्र में सभी आचार्यों ने इस प्रकार कहा है कि जहाँ पे कषाय रस है वहां पे मधुर रस है। जैसे मतलब कहा जाता है कि जहाँ पे वायु है, वायु है वहां पे पित्त है, जहाँ पे पित्त है तो वहां पे वायु है। तो आपका यदि शरीर में वायु कुपित होता है तो कहीं ना कहीं पचास प्रतिशत जो है पित्त भी कुपित होता है। यदि आपके शरीर में पित्त कुपित होता है, पित्त यदि पचास प्रतिशत कुपित होता है तो वायु भी वहां पे पचास प्रतिशत कुपित होता है। ठीक उसी तरह जहां पे कषाय रस है वहां पे उसके साथ में मधुर रस भी है। तो मधुर रस भी जो है वो कषाय रस के साथ में मिल जाने के बाद में कषाय रस थोड़ा न्यून पड़ जाता है, मतलब थोड़ा नगण्य पड़ जाता है, और मधुर रस उसके ऊपर हावी हो जाता है, मतलब अधिकृत हो जाता है, जिसके कारण कषाय रस वाले जितने भी आप सेवन करेंगे तो उसमें आपको मधुर रस का ही आपको अधिक अधिक मात्रा में आपको परिणाम मिलेगा। इसीलिए वो जो है वायु को समन करता है। ये जो है हमको मतलब मिला उसमें आ, किसी द्रव्य गुण विज्ञान ऐसा कुछ था, मतलब प्रिय आचार्य प्रियव्रत शर्मा जी का द्रव्य गुण विज्ञान करके जो उसमें पांच खंड उसमें पुस्तक उन्होंने लिखा है, ये बात उसमें लिखी थी। आप लोगों को भी मतलब चाहिए तो वो पुस्तक मतलब ऑनलाइन भी मिलता है, आ, मतलब आप उसको मंगा करके पढ़िए, आचार्य प्रियव्रत शर्मा जी का। वो डॉक्टर है, वो बहुत अच्छे मतलब पूरा विमर्श उन्होंने पूरा समझा बुझा के पूरा मतलब लिखा है। और ऐसा कोई मतलब कोई पेड़ पौधा नहीं, वनस्पति नहीं जिसके विषय में उन्होंने ना लिखा हो, और बहुत अच्छे से उन्होंने मतलब समझा के उन्होंने लिखा है। तो फिर मतलब और है जो मतलब सौंठ है, सौंठ का यदि मतलब चूर्ण लीजिए लगभग एक ग्राम दो ग्राम जीवा पे रखिए, फिर गर्म पानी मतलब ऊपर से पी लीजिए। तो इसको ayurveda में फांक देना कहते हैं, फांक देना या तो मतलब फेंक लेना, प्रक्षेप कर देना, ऐसा कहा जाता है। तो और मतलब बात है कि जो शतावरी है, शतावरी का रस सेवन करिए या तो उसका मतलब चूर्ण बना करके सेवन करिए, जो भी है आप यदि सेवन करते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा ये फायदा करता है। ठीक उसी तरह और भी मतलब एक बात है, मैं कुछ आपको ऐसे प्रयोग भी बताऊंगा जो कि आपको apan vayu कभी विकृत नहीं होगा स्त्रियों का। और यदि apan vayu विकृत होगा तो केवल आपका मतलब थोड़ा मल और मूत्र के रूप में थोड़ा समस्या करेगी, परंतु जो गर्भाशय और डिंबाशय के रूप में आपको कोई समस्या नहीं करेगी। तो उसका हम प्रिवेंटिव यदि हमने कुछ किया तो हमको मतलब परिणाम मिलेगा। तो ऐसा मतलब मान लीजिए आपको मैं अभी कुछ कुछ औषधियां मैं बताऊंगा, तो ऐसा करना है जिस दिन पुष्य नक्षत्र शनिवार का योग हो, मतलब पुष्य नक्षत्र भी हो और शनिवार के दिन मतलब पुष्य नक्षत्र का योग हो, तो ऐसे दिन मैं कुछ अलग अलग आपको औषधियां भी बताऊंगा। तो वो यदि आपने आप, अपने आसपास उसको उखाड़ करके लाए, पूजा करके, निमंत्रण करके, और यदि उसने अपना घी के साथ में या तो मधु के साथ में यदि आपने सेवन कर लिया, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, जैसे आपको मतलब लगे, जब तक मतलब मन करे आप सेवन करिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका जीवन भर कभी गर्भाशय में कोई समस्या नहीं होगी, डिंबाशय में कभी कोई समस्या नहीं होगी। तो सबसे पहले जो है वो वचा है। वचा यानी कि जो घोड़ा वच होता है ना, वचा तीन प्रकार का आता है। एक घोड़ा वच, दूसरा होता है लाल वच, दूसरा होता है महावरी वच। महावरी वच जो है वो नेपाल से आता है, जिसको मीठा वच के नाम से जाना जाता है। परंतु मीठा वच हमारे भारत का नहीं है। हाँ, ऐसे देखने जाओ तो नेपाल भी भारत का ही अंश है, उसका प्रयोग कर सकते हैं। परंतु ayurveda में महावरी वच से ज्यादा जो घोड़ा वच है उसकी ज्यादा प्रशंसा की गई है। कहा जाता है कि घोड़ा वच में जितना गुण है, जितने गुणवत्ता है, अन्य दो बच्चों में उतना गुणवत्ता नहीं है। इसके लिए आपको घोड़ा वच ही मतलब लेके आइए मेरे विचार में। और उसका पुष्य नक्षत्र शनिवार का जब योग हो, केवल ये बच की नहीं और भी मतलब मैं आगे बताऊंगा, वो भी सारे के सारे आपको पुष्य शनि युक्त आपको औषधि लेकर के आना है। पूजा करके दिया लगा के उसमें निमंत्रण करके भोग लगा करके पहले उसके पूर्व दिन और उसके दूसरे दिन जो है सूर्योदय से पहले। और ये सारा जो क्रिया है ना एकांत में होना चाहिए। आपको घर से जाते समय किसी से ना बात करना है, किसी तरफ ना देखना है, कुछ नहीं। जैसे मतलब घोड़ा चलता है ना, मतलब अपनी आंखों को नीचे करके, मतलब केवल अपने लक्ष्य को देखता है, रास्ता को देखता है, लेकिन किसी मनुष्य को ध्यान नहीं देता। ठीक उसी तरह आपको घोड़े की तरह जाना है, घोड़े की तरह आना है। मतलब यूं कहे कि जो बैल की तरह जाना है, बैल की तरह आना है। बैल अपने केवल गाय के ऊपर नजर रखता है, ध्यान रखता है, बाकी किसी के ऊपर नजर नहीं रखता। यदि कोई कोई उसके बीच में आया तो दे धनाधन, फिर गया काम से। तो आपको भी ऐसा ही मतलब जाना है, घर से निकलते हुए किसी से बात नहीं करनी है, ना किसी की तरफ हंसते हुए देखना है, ना किसी को देखना ही नहीं है, तो हंसना है क्यों, मैं मतलब हंसने की आवश्यकता क्यों पड़ेगी। तो बचा कर लेके आइए और उसका चूर्ण बना के खिला दीजिए। और कब खिलाना है ये सारा का जो सारा प्रयोग है, आपको जब मतलब आपको पता लगे कि मेरी बेटी है, मेरी बहन है, या तो मेरी आ, मतलब कोई भी मतलब मेरे रिश्तेदार में संबंधी में है, तो अभी ये महीने में यदि आ, उसको मासिक धर्म आया, जो सबसे पहला मासिक धर्म यदि ये महीने में आया, तो इसी महीने से आपको मतलब आरंभ कर दीजिए, लगभग तीन महीना चार महीना उसको आराम कर दीजिए, उसके जीवन में कभी गर्भाशय की कोई समस्या नहीं होगी। तो सबसे पहले बचा है। ठीक उसी तरह काला जीरा भी है, काला जीरा का जड़ लाना है, काला जीरा नहीं लाना है। तो काला जीरा का जड़ यदि ला करके देते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा फायदा करता है। ठीक उसी तरह जो सेंधा नमक है, सेंधा नमक भी उसमें, लेकिन हमको मतलब नहीं लाना है, क्योंकि सेंधा नमक तो हम जाके लाहौर में पाकिस्तान से जाकर के खोद करके नहीं ला सकते। तो सेंधा नमक आपको जिस दिन पुष्य नक्षत्र शनिवार हो उसी दिन आपको सुबह में लेके आना है। और केवल उसको मतलब छोटे बच्चे से, बच्चे के हाथ में, किसी लड़की के हाथ में पर्ची दे करके लिख करके उसमें हाथ में मंगाना है। तो बच्ची मतलब ज्यादा बात करेगी तो वो बोलेगी मुझे नहीं पता, मेरे घर में ये दिया है या तो उनके मतलब घर में दिया है तो ये दे दीजिए, तो दे देंगे तो फिर वो उसका प्रभाव हीन नहीं होगा। तो ठीक उसी तरह जो चित्र का जड़ है, चित्र का जड़ ये बड़ा घाती होता है, गर्भाशय घाती होता है। इसके लिए उसका सौ सौ मिलीग्राम की मात्रा में, मतलब एक एक रत्ती के प्रमाण में आपको उसका सेवन करना है और उसको मिश्री या तो मधु के साथ में सेवन करना है। तो ठीक उसी तरह जो रासना जो होता है, रासना भी कोई भी मतलब आप ऐसे ही ला सकते हैं।
ठीक उसी तरह गोखरू है, ठीक उसी तरह गुलुची गुलुची है और जिसको अमृता गिलोय के नाम से जाना जाता है। ठीक उसी तरह दंती का मूल भी है, तो दंती मूल भी आप उसका मतलब ला सकते हैं। ठीक उसी तरह देवदारू जो कहा जाता है, देवदारू, देवदार के नाम से जाना जाता है, उसका भी मतलब छाल लेकर के आना है, उसका जड़ नहीं लाना है, उसका छाल लेकर लाना है और वो भी उत्तर दिशा की ओर से लाना है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह पिपली जो होता है, पिपली आपको पंसारी वहां से लेके आइए, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक उसी तरह सौंफ का जड़, सौंफ यानी जो हम जो रसोई घर में सौंफ का उपयोग करते हैं, उसका जड़ यदि मिल जाए, आपको जड़ क्या मतलब आवश्यकता है ना, तो मतलब थोड़ा सा सौंफ लीजिए कच्चा वाला, मतलब पका मतलब कच्चा वाला, उसको थोड़ा सा मिट्टी में थोड़ा खुदाई करके उसको भून दे, मतलब थोड़ा मतलब ये कर दीजिए, छोड़ दीजिए, तो देखेंगे कुछ दिनों में आपका सौंफ का मतलब पौधा आपको निकल आएगा। तो कुछ दिनों के बाद में आपको धीरे धीरे उसमें जड़ भी मिल जाएगा। ये कोई मतलब दुर्लभ मतलब नहीं है, आप अपने घर में गमले में भी कर सकते हैं। ठीक उसी तरह लक्ष्मणा जो वनस्पति है वो सबसे बहुत अच्छा मतलब लक्ष्मणा है। तो लक्ष्मणा को, लक्ष्मणा अभी धीरज भाई ने मुझे बताया था लगभग पिछले एक या डेढ़ महीने में, डेढ़ महीने पहले, कि वो अभी जहां पर है बहुत सारा लक्ष्मणा है, लक्ष्मणा मतलब देख, देखने को मिला है और उन्होंने कोई वीडियो भी डाला है सत, मतलब ये सम, स्वस्थ समृद्ध परिवार में। तो जिनको लक्ष्मणा बटी बूटी को पहचान करनी है तो वो वीडियो जाके देखे स्वस्थ समृद्ध परिवार में लक्ष्मणा बूटी के नाम से उन्होंने बताया है शायद, और क्या उन्होंने संज्ञा दी है मुझे स्मरण नहीं है, परंतु मैं देखा था एक बार। तो वहां पे देखेंगे तो लक्ष्मणा बूटी को आप पहचान कर सकते हैं और आपके क्षेत्र में भी लक्ष्मणा बूटी आराम से मिल जाएगा, ऐसा नहीं कि वो कुछ दुर्लभ है, भारत की वनस्पति मिल जाएगा। ठीक उसी तरह अश्वगंधा का जड़ भी, वो भी बहुत अच्छा काम करती है। ठीक उसी तरह जो महुआ होता है, महुए का जड़ भी बहुत अच्छा काम करता है, मंजिष्ठा का जड़ भी ऐसा ही मतलब काम करता है। ठीक उसी तरह बला का जो जड़ है वो भी ऐसे ही काम करती है। ठीक उसी तरह यदि आपके क्षेत्र में दारू हल्दी मिल जाए, अनंत मूल मिल जाए, और या तो फिर जो कुमुद ये होता है ना, कुमुद नहीं उसका कमल, कमल, कमल का जड़ यदि मतलब लेके आए, परंतु कमल का जड़ लाने में थोड़ा कठिनाई है, हाँ, परंतु यदि कोई उनके पति या तो कोई बाप भाई वो लाए ला सकते हैं तो वो कोई दिक्कत नहीं है। पति तो नहीं होगा, मतलब पिताजी या तो भाई मतलब लेके आएंगे तो हो सकता है तैरते हुए, और तैर करके लाते समय भी उस समय किसी से बात नहीं करना है, ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह मंजिष्ठा भी मतलब उसमें बहुत अच्छा काम करता है। मंजिष्ठा का यदि जड़ का हम मतलब लाते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। तो हाँ, और, और एक बात है, जिस दिन वो मतलब सात दिन होता है ना माहवारी के, जब मतलब हो जाती है, पहला जो ऋतु होता है उसको प्रथम ऋतु, आद्य ऋतु, प्रथम माहवारी, प्रथम मासिक धर्म ऐसा कहा जाता है, या तो प्रथम पुष्पवती, रजोवती, प्रथम कुमुदवती, कुसुमवती आदि मतलब नामों से वो जाना जाता है स्त्रियों का, मतलब बच्चियों का। तो उस दिन जो है सफेद सरसों और बच, ब्राह्मी, शंख पुष्पा, शंख पुष्पी और कूढ़, महुआ का छाल और अनंत मूल, त्रिफला का थोड़ा थोड़ा तो मतलब थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेनी है। ठीक उसी तरह जो ये हर श्रृंगार का जो फूल होता है, हर श्रृंगार का फूल, देवदारू का छाल और पिपली, गज पिपली, भृंगराज का जड़, हल्दी, ठीक उसी तरह मतलब काला तुलसी और दस मूल के सभी मतलब पदार्थ मतलब सभी प्रकार के जड़ और अपमार्ग का जड़, अश्वगंधा, शतावरी के जड़, ये सब में से मतलब एक एक रत्ती की मात्रा में या तो आधा आधा रत्ती की मात्रा में लेकर के एक ताबीज बना करके उसको पहना दीजिए। कितने दिन तक? जब तक उसका विवाह न हो जाए। जिस दिन उसका विवाह हो जाएगा उस दिन वो ताबीज को उसका निकाल दीजिए। केवल ये ताबीज मतलब आप इसको अंधभक्त मतलब अंध विश्वास माने या तो जो भी माने, इसको प्रयोग करेंगे तो आपको इसका लाभ इसको मतलब मिलेगा। और ये जो है ना ग्रामीण क्षेत्रों में, जो वनवासी आदि क्षेत्रों में इसका बहुत बहुत आया है, इसमें इसका प्रयोग किया जाता है। इसके लिए आप इसका प्रयोग करिए, फिर इसका चमत्कार लोगों को बताइए कि ayurveda में ये सारा है। और आप बोलेंगे कि ये ताबीज ये सब मतलब तांत्रिकों का काम है, तो आप देखेंगे जितने सारे ayurveda ग्रंथ है केवल उसका ऊपर से नाम दिया गया संहिता, किंतु आप अंदर से जाएंगे ना तो सारे के सारे तंत्र ही लिखे हैं। जैसे चरक संहिता बोलते हैं, परंतु उसका वास्तविक नाम है अग्निवेश तंत्र। सुश्रुत संहिता, उसका वास्तविक नाम धन्वंतरी तंत्र, बाघभट संहिता बोला जाता है, परंतु इसका यदि हम अंदर से जाएंगे तो उसको वृद्ध तंत्र, धन्वंतरी तंत्र आदि सब मतलब जो मतलब चर जितने सारे ayurveda ग्रंथ है सारे के सारे तंत्र है, मतलब तंत्र विद्याओं से भरपूर है। आप देखेंगे तो काश्यप संहिता, उसमें इतने प्रकार के मतलब ताबीजों के विषय में बताया गया है। आप बोलेंगे कि मतलब मैं कोई तंत्र शास्त्र पढ़ रहा हूँ या ayurveda का ग्रंथ, और उसको कुमार भृत्य के नाम से बड़ा प्रसिद्धि मिली है। तो ये सब बातें हैं। तो वो सब मतलब हम समय समय पर मतलब जब हमको अवसर मिलता रहेगा हम आप लोग को बताते रहेंगे। और ये जो ताबीज है ये भी मतलब किसी एक ग्रंथ से ही मतलब हमने लिया है, और ग्रंथ का भी नाम मैं बता दूंगा, परंतु आ, किसी दिन हमारा मतलब माहवारी के विषय में एक दिन सत्र रहेगा, क्योंकि आजकल मतलब माहवारी होता है तो फिर मतलब बाद में बहुत सारे मतलब रोग होते हैं। तो क्योंकि उसका जो रोग है, गर्भाशय का जो मूल रोग है, वहीं पे जिस दिन वो बच्ची माहवारी के प्रथम माहवारी होती है उसी पल उसके मतलब जो गर्भाशय का रोग उसके कोख में ही मतलब उसके दिनचर्या या तो आचरण में ही मतलब रोग उसका रोग का बीज बोया दिया जाता है। तो उसमें कुछ नियम है, उसके खान पान है, तीन साल तक कैसे रहना है, उसका पूरा विधि बताई गई है ayurveda में। किसी दिन हम उसके अलग से सत्र करेंगे तो सभी माता बहनों को, बेटियों को, बच्चियों को उसका मतलब सही मार्गदर्शन मिलेगा, जिससे कि आगे चल करके किसी को गर्भाशय नहीं निकलना पड़ेगा, किसी को संतान के लिए आईवीएफ की मतलब शरण में नहीं जाना पड़ेगा, किसी एलोपैथिक नीम हकीम के डर डर मतलब दर बदर मतलब ठोकरें नहीं खानी पड़ेगी, या तो अपने मतलब शर्म लाज वो सब त्यागने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो वो कैसे होगा इसके लिए हम अलग से किसी दिन सत्र करेंगे। तो अभी मतलब जो मुझे बताना था वो मैंने आप लोगों के लिए बताया, तो आप लोग इसका मतलब प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से आपको परिणाम मिलेगा ही मिलेगा। तो मैं अपने apan vayu के विषय में जो भी जानकारी थी वो सब मैंने बताया, तो आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा। केवल अच्छा लगने से नहीं होता है, इसको आप अपने जीवन में प्रयोग में लाइए और उसका लाभ औरों को भी बांटिए, मतलब सबको बताइए कि ऐसा ayurveda में इतना सारा मतलब है, मतलब ज्ञान है, विज्ञान है, ज्ञान नहीं विज्ञान है, ये सब लोगों को बताइए। तो मैं अपने व्याख्यान को यहीं पे विराम देता हूँ। वंदे मातरम।
समय तो हो गया है, परंतु किसी का भी कोई एक दो प्रश्न होता है तो ले लेते हैं, नहीं तो फिर लोग बोलेंगे कि मतलब हमारा प्रश्न नहीं ले रहे हैं, तो किसी एक दो प्रश्न का ले लेते हैं। वंदे मातरम।
हम्म, वंदे मातरम वैद्य जी।
वंदे मातरम
वैद्य जी, आपने अभी बताया कि जिसका बत्तीस दांत होता है उसका तीनों दोष समान होता है। और एक दूसरा प्रश्न है कि तप और तोप में जब ये युद्ध होगा तो इसका कब तक होने का संभावना है और इसके लिए क्या तैयारी किया जा सकता है?
जी। प्रतिदिन शिव जी का दर्शन करिए, भगवान सूर्य देवता को अर्घ्य दीजिए सूर्योदय के कुछ समय के भीतर, और प्रतिदिन देवी माता का आराधना करिए, क्योंकि वही वास्तव में आदि शक्ति है, आदि माता है, और सभी प्रकार के ऐश्वर्य से संपन्न है। और ayurveda में चरक संहिता ने कहा कि प्रतिदिन आपको विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना है, परंतु एक मतलब दुर्भाग्य है हमारे भारतवर्ष में अभी जो पांच हजार वर्ष पहले जो महाभारत युद्ध हुआ था, तो उस समय पितामह भीष्म जी ने अनुशासन पर्व में, महाभारत के देखेंगे अनुशासन पर्व में उन्होंने भगवान श्री कृष्ण जी की हजार नामों से उनकी स्तुति की थी। तो सब लोग को लगता है कि जो महाभारत का जो अनुशासन पर्व का जो विष्णु सहस्त्र नाम है वही विष्णु सहस्त्र नाम है, परंतु यदि देखेंगे उस समय मतलब अभी सहस्त्र नाम विष्णु जी के अभी द्वापर युग में नहीं हुआ था। चरक संहिता तो लिखा गया था सतयुग में, तो सतयुग में तो पितामह भीष्म नहीं थे, तो क्या लोगों को विष्णु सहस्त्र नाम के विषय में पता नहीं था? तो पता था, तो कौन सा पता था? अभी विष्णु जी के सहस्त्र नाम देखेंगे तो पांच प्रकार के विष्णु सहस्त्र नाम आपको मिलेंगे। मैं आपको एक एक करके गिनती कराऊं तो ayurveda में कौन से विष्णु सहस्त्र नाम को स्वीकृति मिली है या तो बताया गया है, वो जानने का विषय है। मैं किसी दिन विष्णु सहस्त्र नाम का मतलब मेरे पास है असली वाला, जो कि ayurveda में गृहत है, मतलब गृहित है, वो मैं बता दूंगा या तो भेज दूंगा किसी दिन। मुझे समय नहीं मिल रहा है, मतलब समय कैसे निकल जाता है पता नहीं चल रहा है, लेकिन कुछ भेजने के लिए मेरे पास बहुत सारा है ग्रुप में भेजने के लिए, तो मैं किसी दिन समय के अवसर मिलते ही मैं आप लोगों को भेज दूंगा। तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सभी को करना है, प्रतिदिन करना है, और भगवान शिव जी भी प्रतिदिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं। परंतु कुछ कुछ लोग हैं जो कि ऐसा बता दिए गए शिव जी ने केवल राम नाम का पाठ कर, जप करने से विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ पूरा हो जाता है, परंतु वास्तव में वास्तव में वो सही नहीं है, मतलब उचित नहीं है। हाँ, ऐसा है कि आपको पास समय नहीं है तो आप विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ के बदले आप राम राम ऐसा ले सकते हैं, कर सकते हैं, परंतु समय है तो फिर ऐसा क्यों? ये मतलब समझने वाली बात है। जैसे आपको मतलब घर में है तो आपको भूख लग रही है तो भोजन करिए, यदि बाहर है भूख लग रही है तो वहां पे कुछ ऐसा नहीं है तो हम पानी पीकर भी रह सकते हैं, सही है ना?
जी भाई जी भाई जी, कृपया करके इसका व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे इसका कुछ भेज देंगे क्या विष्णु सहस्त्र पाठ के बारे में?
हाँ जी, हाँ जी, मैं समय निकाल करके मैं भेज दूंगा, बोला तो, तो है। मैं कुछ भी छुपाऊंगा नहीं, सब मतलब बताऊंगा जो मुझे अपने गुरु से प्राप्त हुआ है, सभी बातें मतलब मैं कुछ भी छुपाऊंगा नहीं, इतना ध्यान मतलब ध्यान रखे।
जी।
जी वैद्य जी, और वैद्य जी ये जो बत्तीस दांत के बारे में बताया कि जिसका बत्तीस दांत होता है उसका तीनों दोष समान होता है।
जी। जी।
तो मेरा भी तो बत्तीस दांत है लेकिन समान तो नहीं लगता है तीनों दोष।
तो आपने मतलब यदि समान नहीं है तो आपका कुछ अपने कर्मों के विषय में ध्यान दीजिए या तो अपने ग्रहों के ऊपर ध्यान दीजिए।
जी वैद्य जी।
आपने जानबूझ करके कोई अज्ञात में आपने कोई प्रज्ञा अपराध किया होगा जिसके कारण आपको ये समस्या हो रही है।
ग्रह जी जी वैद्य जी ये ग्रह के के बारे में कैसे जान सकते हैं?
भैया जी।
ग्रह के विषय में यहाँ बताना अभी उचित नहीं है, थोड़ा समय का प्रतीक्षा करें तो मैं अवश्य बताऊंगा उस विषय में। नहीं तो मुझे मुझे कभी व्यक्तिगत फोन करेंगे तो मैं बताऊंगा।
जी वैद्य जी धन्यवाद।
वंदे मातरम भैया।
हाँ जी, वंदे मातरम।
भैया हम मेरा भी ना बत्तीस दांत है, लेकिन ना मतलब अगर हम पॉजिटिविटी अगर कुछ हम बोलते हैं ना जैसे कि ये चीज़ वहाँ पे ऐसा हुआ होगा, तो ऐसा हो जाता है भैया। जैसे कि जैसे हमको किसी से पूछना नहीं पड़ता है कि वहाँ पे ये चीज़ हुआ है।
जी।
ये मस्तक ने कहा और वहाँ देखते हैं तो हो जाता है ऐसा।
जी। जी।
मतलब ऐसा होता है भैया और फिर हम अपने दिमाग से अगर वहाँ पे सोच लेते हैं कि दो घर बाद भी क्या हो रहा है, तो वो भी हमको पता है। जैसे मेरे घर के जस्ट बगल में ना उनके आना ना जाना, उनके यहाँ रोना-गाना हो गया था तो अ, नया उन लोग जॉइंट ही की थी नए घर में, तो उनके घर में किसी का डेथ हो गया था, तो वो लोग ना मतलब उन लोग का तो हमको पता भी नहीं रो रही थी अजीब जैसा। अचानक हमने कहा कि उनके यहाँ ना किसी का मौत हो गया। आधा घंटा के बाद भैया बहुत रोना-गाना हुआ, पता चला कि हाँ, उनके यहाँ मौत हो गया। जबकि कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आया।
जी, जी, जी।
ऐसा मतलब आ जाता है भैया ऐसे मन माइंड में।
हाँ जी। आपने बिल्कुल सही कहा है।
तो और भैया हम ऐसे बहुत कुछ देखे, मेरा बेटा लोग भी बोलेगा क्या मम्मी तुम ना अपनी ज़ुबान से कुछ मत बोलो मम्मी नहीं तो नो सत्य हो जाता है, मतलब कि सच्चाई हो जाता है। तो बोलते हैं सच तो छुपता भी नहीं है और जो चीज़ अगर हम बोल दिए भैया हम हमको कोई विश्वास करे या ना करे, हम पर अभी बहुत लोगों को विश्वास नहीं होता है कि मतलब ऐसा क्या है? लेकिन सच बोले भैया जब सत्य दिखता है ना तभी लोग को विश्वास होता है, ऐसे थोड़ी-थोड़ी किसी को पता चलता है कि कोई कितना भी बकते रह जाए और किसी को पता ही ना चले, किसी को समझ में ही ना आए। वही होता है।
जी, जी, जी। आपने बिल्कुल सत्य कहा है।
वैद्य जी हम पूछना चाह रहे थे ना नक्षत्र और ग्रह के लिए कौन सी बुक अच्छी रहेगी? एक और दूसरा सवाल ये है कि जो
उसके लिए आपको ज्योतिष आपको ज्योतिष ग्रंथ का आश्रय लीजिए <laughs> तो उसमें आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा।
ओके और दूसरी बात ये थी कि वात पित्त कफ का उस दिन आपने बताया था कि एक इसको जब समन कर सकते द्रव्य से हम समन कर लेंगे वात पित्त सम हो जाएगा हमारा तब तो सब रोगों के लिए वही दवा होनी चाहिए।
जी। जी। कौन सी दवा?
जैसे वात पित्त कफ आपने बताया ना उस दिन कि वात पित्त कफ को सम करना है तो ये आव, आंवला को घी के साथ करके ऐसे करके आपने बारह तेरह कुछ बताया था ऐसे। तो अगर वात पित्त कफ को हम ऐसे ही समन मतलब उसको हम सम कर सकते हैं तो हर हर रोग पे वही दवा चलानी चाहिए और कुछ दवाई नहीं चलनी चाहिए।
जी जी जी। जी। जी जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। मैं आपका नाम जानना चाहूंगा। प्रशांत सिंह लिखा है, यही आपका नाम है?
जी यही नाम है।
जी, आप कहाँ से बोल रहे हैं भैया?
से बोलते हैं सर।
कहाँ से?
बोल रहे हैं वैद्य जी।
पुणे, पुणे महाराष्ट्र से।
वाराणसी।
अच्छा, वाराणसी उत्तर प्रदेश। चलिए बहुत अच्छा। मैं सबसे पहले आपको धन्यवाद देता हूँ, परंतु ऐसा है कि वो तो केवल तीनों दोषों को समन करने वाला है, जैसे कि मतलब गुड़ुची है, यष्टि मधु है, दसमूल है आदि जो भी मतलब औषधियां है, वो हमारा वात पित्त कफ को यदि समन कर भी लिया तो ayurveda कहता है केवल आपको वात पित्त कफ को समन करने से आप थोड़ी स्वस्थ होंगे। आपके जो आठ या नौ प्रकार की धातु है उसको समन करना है, फिर आपके जो तेरह प्रकार की अग्नियां है उसको समन करना है, हमारे जो दस प्रकार की मल क्रियाएं हैं उसको ठीक करना है, फिर आत्मा को प्रसन्न दिलाना है और इंद्रियों को बल देना है, मन को स्थिर करना है और आपका जो सूक्ष्म भाव है उसको जागरूक करना है, तभी जाके आप स्वस्थ होंगे ना। इसीलिए इतने सारे मतलब माथा फूटी है इसमें।
जी।
ठीक है जी। और किसी भाई बहन का कोई प्रश्न?
नहीं।
वैद्य जी वंदे मातरम।
हाँ जी, वंदे मातरम।
वैद्य जी जो ये अभी आपने जो औषधियाँ बताई, जो भी घरेलू उपचार में या जो भी बताई, जो उस नक्षत्र में लेके पुष्य नक्षत्र में लेके आनी है, इनमें से कोई एक लेनी है या किसी और कई लेनी है?
नहीं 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 नहीं, इतने सारे तो मैंने बता दिए। आ, किसी एक को लेना है हाँ, परंतु जो अंतिम में जो मतलब मैंने जो कुछ बताए हैं वो सारे के सारे लेने हैं। जो मतलब मैंने सरसों से लेकर के आपको जो शतावरी तक जो मैंने बोला है ना अंतिम में, मतलब सरसों पीला पीला वाला सरसों लेना है, पीला सरसों, बच्चा, ब्राह्मी, शंखपुष्पी, फिर आपको मतलब महुआ का छाल लेना है, कूट लेना है, अनंत मूल लेना है, त्रिफला का तीनों लेना है, बराबर।
हम्म।
फिर चोर पुष्पी लेनी है, फिर उसमें मंजिष्ठा का लेना है, जड़ लेना है, देवदारू लेनी है, पिपली, गज पिपली लेनी है, भृंगराज लेना है, हल्दी लेना है, काला तुलसी का जड़ लेना है, फिर दस मूल का दसों मतलब दस दसों चीजें का जड़ लेना है, अपमार का जड़ लेना है, अश्वगंधा, शतावरी, इन सबको लेकर के एक एक रत्ती की मात्रा में लेकर के उसको एक ही में भरना है, एक ताबीज में। ये भी मतलब ये है। और बाकी जो इससे पहले मैंने जितने सब बताए हैं वो सब अलग अलग है।
जी वैद्य जी।
ये तो भैया अभी खाली ट्रेलर है, आगे तो पूरा पिक्चर बाकी है।
जी वैद्य जी बिल्कुल इंतजार है पिक्चर का।
हाँ जी, हाँ जी।
हेलो भैया।
हाँ जी बोलिए, वंदे मातरम।
हाँ, वंदे मातरम। भैया अगर हमको थोड़ी बात आपसे करनी हो तो आपको कॉल करके ही बात करेंगे, कुछ मतलब है आपसे ही बात करना है।
तो ठीक है, मुझे दोपहर के बाद में फोन करिए, लगभग तीन से पाँच बजे के बीच में।
ठीक है भैया।
उस समय मैं थोड़ा मुक्त रहता हूँ, तो उस समय अ, फोन करिए तो मैं बात कर सकता हूँ।
हाँ, थोड़ी है पर्सनल बात है भैया, थोड़ी बात करनी है तो ठीक है भैया, उसी समय बात।
हाँ जी, हाँ जी, तो तीन तीन से पाँच बजे के बीच में मुझे फोन करिए।
ठीक है भैया, वंदे मातरम भैया।
ठीक है, हाँ जी, वंदे मातरम। और किसी को कोई प्रश्न नहीं है तो अ, दीपक भैया शांति पाठ करा देंगे। संभवतः दीपक भैया नहीं है। अरुण भैया है आप?
सत्यजीत भाई आप कर दीजिए। कोई बहन शांति पाठ करना चाहे तो प्लीज। कोई बात नहीं। अ, वैद्य जी जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस सत्र को यहीं एंड करते हैं और सबको वंदे मातरम।
जी, आप सबका भी भगवान धन्वंतरी स्वस्थ समृद्धि आरोग्यता प्रदान करें। इसी के साथ में आप सबको वंदे मातरम, शुभ रात्रि।